कांग्रेस नेता पीएल पुनिया ने हरियाणा के करनाल में किसानों पर हुए लाठीचार्ज की निंदा की है। साथ ही सरकार पर जमकर निशाना भी साधा है। दिखाते हैं।
देखिए, दुखद समाचार है। करनाल में जिस तरह से किसानों को, निहत्थे किसानों को ऊपर बर्बर लाठीचार्ज किया गया, उन्हें घायल किया गया, जख्मी किया गया, लोगों के हाथ टूटे हैं, पैर टूटे हैं, गंभीर चोटें लगी हैं। जाहिर है कि वहाँ पर ट्रैफिक जाम रहेगा। भारतीय जनता पार्टी से यही उम्मीद है, क्योंकि निरंतर किसानों के अधिकारों का, हितों पर कुठाराघात जिस तरीके से भारतीय जनता पार्टी और उसकी सरकार के द्वारा किया जा रहा है, ये सब उसी का परिणाम है। तीन कानून लेके आए। किसने कहा था? किसी किसान की मांग नहीं थी, किसी किसान संगठन की मांग नहीं थी। यहाँ तक कि भाजपा आरएसएस के जो किसान संगठन है उनकी मांग नहीं थी। वो भी विरोध कर रहे हैं कि ये तीनों कानून को रिपील किया जाए और किसानों से वार्ता करके नए कानून लाया जाए, जो किसान चाहते हैं उस तरह के कानून लेके आया जाए। लेकिन ये सुनने को तैयार नहीं है। बड़े दुर्भाग्य की बात है, ये सरकार, भारतीय जनता पार्टी और भारतीय जनता वो किसान विरोधी है, गरीब विरोधी। देखिए, छत्तीसगढ़ तो ठीक था और आज भी ठीक है, भी ठीक रहे। तो यहाँ पर जो बैठकें का दौर चला, लोग उससे कयास लगाने लगे, पता नहीं कुछ गड़बड़ गड़बड़ है। वस्तुतः ये थी कि छत्तीसगढ़ में निरंतर जो काम हो रहे हैं, क्रांतिकारी लिए जा रहे हैं, चाहे वो गोठान के सिलसिले में, गोबर खरीदी के बारे में, जो रूरल डेवलपमेंट का के जोड़ के सेल्फ हेल्प ग्रुप के माध्यम से महिलाओं को, यूथ को जो रोज़गार दिया जा रहा है उसके बारे में, राजीव गांधी किसान न्याय योजना के बारे में, और जो नई योजना जो शुरू कर रहे हैं, जो भूमिहीन किसान, भूमिहीन किसान मजदूर, वो उनके लिए भी न्याय योजना लान है जिसका सर्वे शुरू हो गया है। तो वो गरीबों के लिए, आदिवासियों के लिए, ग्रामीण क्षेत्र के लिए, अर्बन एरियाज के लिए, सबके लिए इतनी योजनाएं बनाई हैं। तो उसका विस्तार से यहाँ पर प्रस्तुतिकरण किया गया था। और उसी के बारे में आ, आ, सहमत होते हुए जो निमंत्रण दिया मुख्यमंत्री जी ने, वो निमंत्रण को राहुल गांधी जी ने स्वीकार किया और छत्तीसगढ़ में दौरा करने का उन्हें निर्णय लिया। और मौके पर देखेंगे कि जो योजनाएं कितना ज़्यादा लाभकारी।